ब्रेके बाद खबर कानपूर से है जहां कानपूर में जेमडी ग्रोप द्वारा स्थापित जेमडी वर्ल्ड स्कूल में बच्चों का रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है GMD Group द्वारा मैनावती मार्ग पर इसकॉन मंदिर के पास GMD World Boarding School का शुबारंभ किया गया अभिभायकों की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए इसकूल को त्यार किया गया है आधनिक सुविधाओं से परिपून GMD World School में बच्चों की एक्टिविटी को सवारने की तमाम संसाधन उपलब्ध है 2023-2027 में बच्चों को नई सिक्षा प्रनाली की तहट सभिता, संसकार और टेकनोलोजी सिक्षा से रूबरू कराया जाएगा बच्चों के लिए स्पोर्ट्स अक्टिविटी पर विशेश ध्यान रखा गया है आउट्डोर खेलों के लिए बड़े-बड़े मैदान और स्पेशल कोच की भी बिवस्था की गई है यहाँ जानकारी, प्रेसवारता के दोरान जेमडी वर्ल्ड स्कूल के चेर परसन दीब चंद्र दिक्षित संजीव दिक्षित ने दी स्कूल के डारेक्टर चाहत दिक्षित और प्रिंस्पल मलिका अरोरा ने पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया कि सिक्षा से मानसिक विकास होता है लेकिन शारेरिक विकास के लिए स्पोर्ट्स भी बहुत जरूरी है जे अमट्री वर्ल्ट स्कूल बच्चों को सारी ही सुविदा हैं देगा करिक्यूलम वाइस अग्यार मिक्स के लिए पूरा सपोर्ट है टीचर का और सारी ही स्पोर्टminute इस हैं 14 सपोर्ट qualities हम प्रोएट कर रहें हैं बच्चों को उसके उलाबा प्रिप्रामरी सेक्षन और रोल प्ले के लिए opportunities प्रोवाइट की गई है बच्चों को तो बच्चों का एक अलगी learning का और playing का नुबव होगा जिससे वो बहुत खुशी से school आएंगे और enjoy करेंगे अपना school JMD World School की opening उद्देश ये किये है कि आज के समाज में जो बच्चों की और parents की एक problem है उनके ध्यान में रखते हुए कि आज बच्चे को किवल पढ़ाई का ही लोड है बच्चे के जीवन में जो stress है या बच्चे को smart जो बनाना है उसको कैसे बनाया जाए उस उद्देश को ध्यान रखते हुए जीवनी वर्ड स्कूल की आज इस थापना की गई है देखिये आज जो एक parents की और जो एक student की या बच्चे की problem है वो problem यह है कि इस भागदोर जिंदगी में parents को लगता है कि हमारे बच्चे को पढ़ना चाहिए पढ़ने के इलावा भी एक बच्चे को ग्रोव करने के लिए बहुत से चीज़े चाहिए होती है जैसे बढ़ते हुए बच्चे को पूरी नीद चाहिए बढ़ते हुए बच्चे को पूरा इस्पोर्ट से ही बढ़ते हुए बच्चों को पूरी डाइट चाहिए तो इस भागदोर्ण जिन्दगी में जब जो पैरेंट्स वरकिंग पैरेंट्स होते हैं तो वो इन चीजों को कहीं अपने बच्चों से दूर करते जा रहे हैं